नहीं भारती जैनता पार्टी, अगर उस आदिवासी के पैर शिवराज सिंग चोहान धोते हैं, तो इससे आपके पापों का प्राइशित नहीं हो जाता है, आप ये तस्वीर सिर्फ राजनीती के लिए कर रहे हैं, ना कोई ताकत, ना कोई अदावत, और चाहिए पूरा सिस सुदामा यानि आदिवासी को सुदामा बताके खुद को कृष्ण साबित कर दिया, और वो बात वहां नहीं रुकी, पूरा गोधी मीडिया शिवराज सिंग चोहान के इस कदम को मांसर स्ट्रोग बता रहा है, और ये तक कह रहा है कि आने वाले चुनावों में फाइदा ह होगा, आपको कुछ सवालों के जवाब देने होंगे, गोधी मीडिया अगर आपके पापों पर परदा डालेगा तो इसका मतलब ये नहीं कि उप्राइश्यत हो जाएगा, मैं आपको बतलाने वाला हूँ दोस्तों, मैं क्यूं इससे राजनीतिक नाटक बता रहा हूँ, क जब अगले दिन बावाल होता है, तो फिर इसे किस तरह से धक्याया जाता है, और तब शिवराज पहुंचते हैं, पाउध होने, अब बताइए ना मुझे, ये राजनीतिक नाटक की है या नहीं, पूरा मामला एक स्क्रिप्ट के हिसाब से चल रहा था, अब मैं आपको ब स्वीरें, क्या मामा ने वाकई डामिज कंट्रोल कर लिया, पत्रकारिता के नाम पर जूट बोलने वाले पत्रकार किस तरह से फिल्डिंग करना शुरू कर दिये हैं दोस्तों, इसकी पहले मिसाल, बुकेश अंबानी के न्यूस चैनल का ये पत्रकार क्या कह रहा है, और इ कुछ एजिंडा धारी हैं, जो अपराद और अपराधियों में धर्म ढून लेते हैं, ऐसे लोगों से आपको बच कर रहना होगा, क्या भया, खुद को आइना दिखा रहे हो, सत्ता के करीब कौन हैं, तुम्हारे जैसे पत्रकार हैं, और मैं नहीं भूला हूँ दोस्तों, इनके जैसे पत्रकार मनिपूर को भूलके फ्रांस की चर्शा कर रहे थे, क्यों, क्योंकि वहाँ पर मुस्लिम आंगल दिख गया है, आज ही कह रहा है कि आपराधियों का धर्म नहीं होता है, मगर मुद्दा ये है कि प्राइम टाइम में रोज जो तुम जहर उगलते हो, भर्म के नाम पर लोगों को टार्गेट करते हो, क्या ये पत्रकार बतला सकता है, कि कोरोना के पहले लॉकडाउन में इसने किस तरह की जूटी खबरें चलाई थी, तबलीकी जमात पर आप जानते हैं, इसी पत्रकार ने ये जूटी खबर चलाई थी, कि तबलीकी जमात का पाकिस्तानी लिग है यानि कि तब्लीकी जमाच जो दिल्ली में पहुँची थी उसके पीछे इसने पाकिस्तानी साज़िश ढूढ ली थी उस वक मैंने इसको चुनौती दी थी कि दिल्ली पूलीस को बताओ तुमारी पास क्या प्रमान है ये बंदा चुप रहा था रोज सिवाए धार्मिक बहस के ये कुछ नहीं करता मगर आज देखो ये क्या वक्वास कर रहा है शर्म इनको मगर आती नहीं प्रबलिक भारत मामा ने दिल जीत लिया अब आप मुझे बताएए ना मामा ने दिल ही जीत लिया तो स्वाभाविक सी बात है चर्चा किस बात की रह जाती है डिबेट किस बात की रह जाती है फिर पापा की परी का दर देखिए कोई खान हो या कोई शुकला या किसी धर्म जाती से तालुक रखने वाला अगर उसकी गिरफतारी हो जाती है फिर उसके घर बुल्डोजर भेज कर पूरे परिवार को एक व्यक्ति के लिए सजा क्यूं बुल्डोजर चले अवैद निर्मान पर अदालत के आदेश पर फरार होने पर मगर पिछले कुछ मामलों में मद्ध प्रदेश में ऐसा नहीं दिख रहा है पापा की परी को मैं याद दिलाना चाहूंगा कि जब मुसल्मानों पर बुल्डोजर चलता है न तब यही पापा की परी उसे मुख्यमंत्री आदितनात का मास्टर स्ट्रोक बताती है तब यह तमाम जो कड़े सवाल हैं जो सही सवाल हैं आज जो यह कर रही हैं उस वक्त नहीं पूछे जाते आज खान और शुकला की बात को रही है आज देखिए किस तरह से प्रवेश शुकला का पितार हो रहा है यह बात अलग है कि यह जो रुदाली है आँखों में एक भी आसू नहीं है कुछ लोग इसे नौटंकी बता रहे हैं मगर अगर यह नौटंकी है दोस्तों तो इससे बड़ी नौटंकी सत्तारूड भारती जनता पार्टी कर रही है और देखिए गोधी मीडिया की हरकतें आपके स्क्रीन्स पर नभारत टाइम्स मद्ध प्रदेश के मुख्यमंतरी शिवरा सिंग चोहान ने सीधी पेशाप कांड के पीडित दश्मत रावत के साथ अपने निवास पर दोपहर का भोजन किया मैंने बताया ना पूरा चुना प्रचार चल रहा है दोस्तों तमाम मीडिया में चुना प्रचार चल रहा है और एक के बाद एक अब यह देखिए तिहार शिरोमणी पुलीस ने प्रवेश शुकला का कॉलर पकड़ने की आक्टिंग की शुक्र है इसे आक्टिंग तो मान रहा है आगे देखिए प्रवेश शुकला का पाप शिवराद सिंग चोहान का प्राइश्चित अब जब आप प्रवास में पीडित का संवान आप देखिए तमाम जगाओं पर एक सी बाते की जा रही है एक सी बाते की जा रही है जाही सोदामा की क्या दुरगती हुई थी हम सब जानते हैं दोस्तों कि आदिवासियों की मद्ध प्रदेश में दुर्दशा है पूर्मुक्य मंत्री कमनलात ने इस मुद्धे पर हमला बोला है क्या बोल रहे हैं यह सुनते हैं दोस्ते आज जो यह सीधी की घटना हुई है उसने पूरे मद्ध प्रदेश को देश भर में कलंकत किया है कि आदिवासि समाज जो मद्ध प्रदेश में सबसे अधिक है उनकी के हालात है और शिवराज सिंग जी दित्ती नाटक नौटंकी कर लें और अपना पाप 18 साल का पाप दोने का प्रयास करें नहीं दोने नहीं दोलता अगर उनकी सच्ची आत्मा होती वो यह कैमरा बुला के वो नहीं दिखाते उनको मतनब कैमरा से था यह कैमरा की नौटंकी इन्होंने 18 साल कर लिए अब यह चलने वाली नहीं है कुछ और आकड़े जिनके जवाब भारती जनता पार्टी को देने होंगे न्यूस क्लिक का यह आकड़ा है कि आदिवासियों को जो पैसा दिया जाता है केंद्र सरकार दुआरा वो हर गुजरते साल के साथ नीचे होता जा रहा है यह आकड़े जो हैं करोडों में हैं 2017 18 मे मध्यप्रदेश को आदिवासियों के लिए जो आकड़े मिले थे वो थे 4144 करोड 2018 में कम हो गया करीब 800 करोड कम हो गया दोस्तो 3335 करोड 2019 20 में यह आकड़ा हलका सा बढ़ता है 3453 करोड 2020 21 में और गिर जाता है 3207 करोड और 2021 22 में वो धडाम से गिर जाता है 1718 करोड यही नहीं दोस्तों आदिवासियों पर जिस तरह से अत्याचार हो रहे हैं इस बात को लेकर भारती जनता पार्टी से कॉंग्रिस कुछ सवाल पूछ रही है सुप्रिया शुनेत क्या कह रही है इन सवालों के जवाब भी भारती जनता पार्टी को देने होंगे और वो सव क्या हैं आपकी स्क्रीन्स पर शिवराज जी आदिवासियों पर अत्याचार के मामले में मध्ध प्रदेश नंबर वन है आपके शासनकाल में 30400 आदिवासियों पर अत्याचार हुआ साल दर साल मामले बढ़ रहे हैं 2019 में यह आखड़े हैं दोस्तों 10922 आदिवासियों पर अत्याचार हुआ 2020 में बढ़ जाता है 2801 आदिवासियों पर और 2021 आखड़ा और भी बढ़ जाता है 2627 आदिवासियों पर अत्याचार हुआ सुप्रिय श्रिनित आगे कहती है पै धुना तो दूर बाकी पीड़तों की भी कोई खोज कबर तक नहीं ली आपने आपके इस धोंग से जनता भली भाति वाकिफ है जोला उठाने की तैयारी कीजिए दिक्कत यही है दोस्तों की मद्ध प्रदेश को जोले का डर सता रहा है क्योंकि मद्ध प्रदेश भारती जनता पार्टी में जबरदस्त जूतम पैजार चल रही है अंधुरी कला जो है वो तमाम रिकॉर्ड स्पार कर रही है उपर से इस तरह की जो तमाम घटना है साथ ही Congress का जो campaign है वो बहुत ही focused है इस वक्त कमलनात के नितृत में प्रियंका गांधी वाडरा भी लगातार जा रही है मद्धप्रदेश हर महीने वो मद्धप्रदेश जा रही है हर पंदरा दिन वो मद्धप्रदेश जा रही है यानि कि कॉंग्रिस की तैयारी अभी से दिखाई दे रही है अगर कॉंग्रिस कुछ गड़बड नहीं करती तो यकीनन मंधप्रदेश में उसके लिए एक स्वरनिम अवसर है अगर आप जानते हैं कॉंग्रिस वो पार्टी है जो हाथ आई जीत को भी कई बार कावा देती है धेरो मिसाले हैं उसकी वो एक अलग बात है इसलिए बीजेपी बॉकला गई है इसलिए शिवराज सिंग जोहान अपने घर में बुलाके उनके पाउंध होते है इसलिए वो खुद को श्री कृष्ण बताते है मुद्दा ये है और उसके इलावा कुछ नहीं अब इसार शेर्मा को दीजे अजासत नमस्कार